नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है मुस्कान और आप देख रहें MCX शौरगेन का वीडियो टुटोरियल आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही मैट पूर्ण होने वाला है तो मैं आशर करती हूँ आप वीडियो को अंतक जरूर देखें और जो वीवर हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर स्टॉक मार्केट से रिलेटिड वीडियो आते रहते हैं तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों आप जो अभी अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह है सूपर्ट्रेंड स्कैनर, इसमें आपको एक डैश्बॉर्ड शो हो रहा है, जिसमें कुछ ब्ल्यू बॉक्स हैं और कुछ पिंक बॉक्स हैं, ब्ल्यू बॉक्स से यह पता चलता है कि किस सिंबल में अभी ब का डाटा देखना है, तो हम next के बटन पर क्लिक करेंगे, तो alphabet के according, जितने भी market watch में हमने symbols लगा है, उन सब का डाटा हमें यहां पर show हो जाएगा, अगर पीछे जाना है, तो previous बटन पर हम क्लिक करेंगे, अगर आप इसमें अपने according, target या stop-load change करना चाहते हैं, तो chart पर हम right click करेंगे, right click करके हमें जाना है, indicator list पर, indicator list पर जाने के बाद, super trend में जाके हम edit करेंगे, अगर आप चाहते हैं, target लगाना, तो first option है, आपर target mode, target mode में हमें तीन target दियो है, target 1, target 2 and target 3, जो target 1 है, वो है half percent, target 2 है 1% और target 3 है 1.5%, अगर आप चाहते हैं, कि आपको 1% का target लगाना है तो हम यहापे target 2 select करेंगे, अगर आप चाहते हैं, हमें 1.5% का target लगाना है, तो हम target 3 select करेंगे, इसके बाद आपको option मिलता stop loss in percent, अगर आपको stop loss change करना है, आपको 2% कर रखना है, तो आप अपने according हापे change कर सकते हैं, show past signal, show past signal का मतलब यह हैं दोस्तों, जैसे कि आप चाहत हो, तो हम इस button को true करेंगे, otherwise हम इसे false कर देंगे, next option आता है, show alert, अगर आप चाहते हैं, कि signal आए, जब signal आता है, तो आपको एक alert show हो, तो उसके लिए हम true करेंगे, अगर आप नहीं चाहते हैं, कि alert ना है, तो उसको हम false करेंगे, इसके बाद यह आपका period और multiplier है, by default जो period और multiplier है, दोस्तों, यहापे 10 or 4 का, अगर आप चाहते हैं, इसको 7 by 3 करना है, तो 7 by 3 आप अपने according भी change कर सकते हैं, तो इसके बाद हम okay कर देंगे, okay करने के बाद दोस्तों, मैं यहापे close के button पे click करूंगी, अब जो मैंने हम आपे target stop loss लगाए हैं, तो उनी के according यहापे data आ रह और target जो है 1900 का है, accuracy total आपकी 35% आ रही है, जितने भी, अभी हमने जो target stop loss लगाए है, जो हमने target stop loss चेंज गया है, यह accuracy उसके according आ रही है 35%, अगर हम आपे दुबारा से change कर देंगे, मैं अगर अपना target change करूंगी, आपे मैं target 1 ही select करना चाहूंगी, इसके बाद मैं okay करूंगी तो यहाँ पे accuracy भी उसी target के according मुझे यहाँ पे show होंगी, तो इस तरीके से आप super trend scanner को use कर सकते हैं, तो अगर दोस्तों आपको super trend scanner डाउनलोड करना है, तो हम यहाँ पे जाएंगे chrome पे, chrome पे जाने के बाद हम यहाँ पे URL डालेंगे, bit.ly forward slash msgabsc, इसके बाद यहाँ से को copy करूंगी, right click करके मैं यहाँ पे copy करूंगी, copy करने के बाद मैं mt4 में जाके file पे जाके open data folder पे जाऊंगी, open data folder पे जाने के बाद mql4 पे जाके indicators मैं यहाँ इस indicator को paste कर दूँगी, paste करने के बाद इस navigator window में खाली जेगे पे right click करके मैं refresh करूंगी, जब मैं refresh करूंगी तो मुझे यहाँ पे super trend scanner मिल जाएगा, और अगर आपके पास mt4 subscription नहीं है तो description box में आपको कुछ number दिये गए, उन number पे आप call करके demo ले सकते हैं, और अगर आप subscription लेना चाहते हैं तो आप subscription ले सकते हैं, सुपर ट्रेंड स्कैनर का तीन दिन का डामो अबलेबल है अगर आप डामो लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दिये गए दियो नंबरों पर आप कॉल कर सकते हैं आशे करते हूं मैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता तो लाइक करें कमेंट करें और शेयर करें मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक कियर हैपी ट्रेडिंग